Hello friend, Jharkhand SSC ADDA में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, इसके पिछले वाले लेक्चर में हम लोगों ने Jharkhand की प्रमुख नदियों के बारे में पढ़ा था, जिसमें हम लोगों ने पार्ट वन को कवर किया था और पार्ट टू बाकी रह गया था। फ्रेंड्स, ये स्लाइड में देखिए कि Jharkhand की नदियों को मैंने दो भागों में बांटा था। एक भाग जो नदियां दक्षिण की ओर और पूर्व की ओर बहती थी और दूसरा भाग ऐसी नदियां जो उत्तर की ओर बहती थी। तो पिछले वाले लेक्चर में हम लोगों ने फर्स्ट पार्ट कवर कर लिया। आज हम लोग सेकंड पार्ट को कवर करेंगे, सिर्फ ऐसी नदियां जो कि उत्तर की ओर बहती है। आइए सबसे पहले आज हम सोन नदी के बारे में पढ़ेंगे। सोन नदी का उद्गम स्थल है मैकाल पर्वत, अमरकंटक का पठार। ये जो अमरकंटक का पठार है वो छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में पड़ता है। वहाँ से इसकी उद्गम होती है सोन नदी का। और ये जहाँ से निकलती है वहाँ पे ये पहले उत्तर दिशा की ओर बहती है, फिर उत्तर पूर्व होते हुए ये पूरब दिशा की ओर मुड़ जाती है। और इसका सोन नदी का जो मुहाना है वो Ganga नदी है। कहाँ पे? पटना के समीप। पटना के पास ये आके Ganga नदी में मिल जाती है। इस नदी का महत्व Jharkhand के लिए सिर्फ सीमा के रूप में है। ये एक्चुअली क्या करती है Jharkhand का, अभी हमें मैप से दिखाऊंगा ये कहाँ पे सीमा बनाती है। Jharkhand के सीमा से होकर ये गुजरती है सोन नदी, जो कि 45 किलोमीटर लंबा है। आइए अब हम लोग मैप के थ्रू देखते हैं सोन नदी को। ये देखिए मैप में मैंने जो ये रेड कलर का मार्क किया हुआ है, वहाँ पे आप देखिए सोन नदी को। सोन नदी देखिए यहाँ छत्तीसगढ़ के पास जो अमरकंटक का पठार है वहाँ से निकलती है। पहले देखिए वो नॉर्थ की ओर जाती है, फिर वो उत्तर पूर्व की ओर एंड फिर लास्ट में वो फाइनली पूर्व की ओर बहने लगती है। आप देखिए वो कहाँ पे Ganga नदी में जाके मिलती है, बिहार में पटना के पास। और देखिए ये जो उसके अंदर जो मैंने ये मार्क किया हुआ है ब्लू कलर से, ठीक है, ब्लू कलर से जो मार्क किया हुआ वहाँ पे आप ध्यान से देखिए, वहाँ पे Jharkhand का सीमा है। वहाँ पे कौन सा जिला पड़ेगा, वहाँ पे गढ़वा जिला पड़ेगा, ठीक है। तो गढ़वा जिला के पास ये लगभग 45 किलोमीटर का सीमा बनाती है। तो आप यहाँ देख लीजिए, आपको याद रहेगा ब्लू कलर का जो मार्क है वहाँ पे सोन नदी Jharkhand में के सीमा से होकर गुजरती है। कौन सा जिला? गढ़वा जिला। आइए अब हम लोग उत्तरी कोयल के बारे में पढ़ेंगे।
उत्तरी कोयल का उद्गम स्थल है रांची का पठार। बगल में आप मैप में देखिए, मैंने ये ग्रीन कलर से जो मार्क किया हुआ है वहाँ पे देखिए रांची के पठार से दो नदियाँ निकलती है। एक कोयल नदी के दो पार्ट है, यानी एक उत्तरी कोयल है, एक दक्षिणी कोयल। इससे पिछले वाले लेक्चर में हम लोगों ने दक्षिणी कोयल को किया था, आज हम लोग उत्तरी कोयल को करेंगे। आप देखिए यहाँ मैप में रांची के पठार से निकलते हुए वो लातेहार और यहाँ डाल्टनगंज यानी कि पलामू, पलामू डिस्ट्रिक्ट से होते हुए ये बिहार को चली जाती है। आ, उत्तरी कोयल का मुहाना है सोन नदी। अभी जस्ट मैंने पहले बताया कि यहाँ गढ़वा जिला के पास 45 किलोमीटर का सीमा बनाते हुए आ, आ, सोन नदी आ, पटना में जाकर Ganga नदी से मिलती है। तो उत्तरी आ, ये जो उत्तरी कोयल है वो जाके सोन नदी में मिलती है। आ, इसके अपवाह क्षेत्र हम लोगों ने बता दिया कि लातेहार और पलामू है। इसकी सहायक नदियाँ, इसकी दो सहायक नदियाँ हैं, औरंगा और अमानत। ये जो नदी है वो गर्मी में सूख जाती है, पर बारिश में इसमें अच्छा खासा पानी आ जाता है, ठीक है। और ये नदी के लिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बता देना चाहता हूँ कि एक बूढ़ा नदी है, जब जो उत्तरी कोयल में जब जाके मिलती है तो एक जलप्रपात बनाती है, उसका नाम है बूढ़ा घाघ जलप्रपात, जिसकी ऊंचाई है 142 मीटर। 142 मीटर ऊंचा ऊंचा ये जलप्रपात बनाती है। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चंस आ सकता है कि बूढ़ा घाघ जलप्रपात जो है वो किस नदी से में है, तो ये आप याद रखिएगा कि जब बूढ़ा नदी उत्तरी कोयल से जाके मिलती है तो ये बूढ़ा घाघ जलप्रपात बनती है और इसकी ऊंचाई है 142 मीटर। अच्छा, ये जो बूढ़ा घाघ जलप्रपात है वो किस जगह पे है, तो ये है सेरेंगदाग। सेरेंगदाग पार्ट एक जगह है वहाँ पे, उसके साउथ में है। सेरेंगदाग पार्ट के साउथ इलाका में ये पड़ता है बूढ़ा घाघ जलप्रपात। आइए अब हम लोग पढ़ते हैं Punpun नदी के बारे में। Punpun नदी का उद्गम स्थल है पलामू का उत्तरी क्षेत्र। Punpun नदी की दो सहायक नदियां हैं, धरदा और मोरहर। क्या है, Punpun नदी का हिंदू धर्म में बहुत ही अधिक महत्व है। हम लोग क्या करते हैं, इस नदी को एक मतलब पवित्र नदी के रूप में हम लोग पूजते हैं। अच्छा, Punpun नदी को कीकट नदी भी कहा जाता है। इसका जो नाम, दो नाम है, कीकट नदी, लेकिन कहीं कहीं पे इसको बमागदी भी बोलते हैं। आइए अब हम लोग Phalgu नदी के बारे में पढ़ते हैं। Phalgu नदी का उद्गम स्थल है छोटा नागपुर पठार का उत्तरी भाग और इसका मुहाना है मोहना नदी। एक्चुअली ये Phalgu नदी Jharkhand के छोटा नागपुर पठार से निकलकर ये बिहार की ओर, और जब जाती है तो वहाँ पे गया में एक बोध गया नाम का स्थान है, बोध गया, जहाँ पे वो मोहना नदी में मिलती है। और वहाँ गया के पास ही ना, जहाँ पे ये मोहना नदी से मिलती है वहाँ पे इसका चौड़ाई बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है। तो जब पितृपक्ष के समय देश के विभिन्न भागों से लोग Phalgu स्नान के लिए जाते हैं वहाँ बोध गया और वहाँ पे पिंड दान करते हैं, तो इसी नदी में स्नान करते हैं, Phalgu नदी में।
और इस नदी का एक्चुअली जहाँ जहाँ पे ये निकलती है वहाँ पे छोटे छोटे सरिताओं से निकलती है और फिर जाके ये मिलके ऐसा इसका फॉर्मेशन होता है Phalgu नदी का, इसलिए इसको हम लोग निरंजना भी कहते हैं और कहीं कहीं पे इसको लीलाजन भी कहा जाता है। आइए अब हम लोग मैप के थ्रू देखते हैं Punpun नदी को और Phalgu नदी को। जैसा कि मैंने बताया, Punpun नदी जो है वो पलामू के उत्तरी क्षेत्र से निकलती है। इसका जो ये दोनों जो नदी है Punpun और Phalgu, इसका बहुत ही कम पार्ट Jharkhand में है, बाकी सारा मेन पार्ट जो है वो बिहार में है। इसलिए देखिए मैंने यहाँ पे बिहार का रिवर मैप लिया हुआ है, वहाँ पे आप देखिए जो मैंने ग्रीन कलर से मार्क किया हुआ वहाँ पे आप Punpun रिवर को देख सकते हैं कि ये Punpun कैसे Jharkhand के बाउंड्री क्रॉस करते हुए ये बिहार में जाती है और फिर जाके वहाँ मिलती है ये लगभग Ganga नदी के कुछ ट्रिब्यूटरीज से। और यहाँ आप जो रेड कलर का जो मैंने मार्क किया हुआ है उसमें आप देखिए ये जो Phalgu नदी है, Phalgu नदी को जो मैंने बताया कि ये बोध गया के पास जाके मोहना नदी से मिलती है, फिर आगे जाके वो Ganga नदी में ही मिल जाती है फाइनली उसके ट्रिब्यूटरीज। तो आप उसको भी देख लीजिए, Punpun और Phalgu दोनों को। आइए अब हम लोग पंचानन नदी के बारे में पढ़ेंगे। पंचानन नदी का उद्गम स्थल है छोटा नागपुर का पठार। अच्छा, इस नदी को हम लोग पंचानन नदी क्यों कहते हैं? क्योंकि ये पांच जल धाराओं का मेल है। ये छोटा नागपुर के पठार पे जहाँ पे निकलती है वहाँ पे जो पांच जल धाराएं हैं, जैसे कि जिसका नाम है पैमार, तिलैया, धरांजे, महाने, ठीक है ना, तो ये सब जल धाराएं जब निकलती है तो एक वहाँ पे राजगीर का जो पहाड़ी है, ठीक है ना, उसके कारण वहाँ एक अवरोध होता है, अवरोध पैदा होता है, वो पहाड़ी के कारण वहाँ पे जा नहीं पाता है सारा धाराएं। तो सारे धाराएं क्या करती है, एक साथ कहाँ पे मिलती है, गिरियक के पास मिलती है और मिलने के बाद ये पंचानन नदी का फॉर्मेशन करती है, ठीक है। ये जो नदी है वो झारखंड से वो बाउंड्री क्रॉस करके बिहार जाती है और बिहार शरीफ की ओर ये आगे बढ़ती है। आइए अब हम लोग Sakri नदी के बारे में पढ़ते हैं। Sakri नदी का उद्गम स्थल है छोटा नागपुर का पठार। इसके अपवाह क्षेत्र हैं हजारीबाग, पटना, गया और मुंगेर। यानी कि ये हजारीबाग Jharkhand का सिर्फ हजारीबाग में ही रहती है, फिर वो बिहार चली जाती है, बिहार में ये गया, मुंगेर और फाइनली वो पटना चली जाती है। और ये पटना जाती है तो जाहिर है कि इसके मुहाना Ganga नदी ही होगा। और इस नदी को रामायण में सुमागधी के नाम से पुकारा गया है। अच्छा, और ये नदी जो है ना मार्ग बदलने के लिए बहुत फेमस है, ठीक है। लाइक जैसे बिहार में जो कोसी है जिसको हम लोग बिहार का शोक कहते हैं, वो भी मार्ग बदलती है, बिल्कुल उसी तरह ये जो Sakri नदी है ये भी मार्ग बदलने के लिए बहुत फेमस है। ये देखिए आप मैप में मैंने ये बिहार का पुराना मैप लिया हुआ है जब Jharkhand अलग नहीं हुआ था बिहार से। तो ये कंबाइंड मैप में देखिए मैंने ये जो येलो कलर का मार्क किया हुआ वहाँ पे देखिए ये हजारीबाग से कुछ ऐसा Sakri नदी निकल के गया होते हुए मुंगेर और फिर ये फाइनली पटना पहुँच जाती है।
आइए अब हम लोग Jharkhand के कुछ अन्य महत्वपूर्ण नदियों के बारे में पढ़ते हैं, जैसे कि Ganga नदी। Ganga नदी है वो Jharkhand में संथाल परगना के साहिबगंज जिला में बहती है। साहिबगंज जिला का जो तेलियागढ़ी है वहाँ से थोड़ा दूर उसके पश्चिमी छोर को पहले छूती है, फिर पूर्व दिशा की ओर बहती है, अगेन वो दक्षिण पूर्व की ओर मुड़ जाती है। ये जो Ganga नदी है वो साहिबगंज में लगभग 80 किलोमीटर की दूरी तय करती है। उसके बाद है एक कायना नदी। ये जो नदी है वो सारंडा के दक्षिण पूर्व से निकलती है और फिर ये जाके दक्षिणी कोयल में जाके मिल जाती है। दक्षिणी कोयल नदी जो पहले मैंने बताया था, तो दक्षिणी कोयल नदी में ये जाके मिल जाती है। अच्छा, ये कायना नदी का पूरा लंबाई है 100 किलोमीटर। हाँ, और सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो है कायना नदी में कि यह एक हिरनी घाघ जलप्रपात बनाती है। ये कहाँ पे है हिरनी घाघ जलप्रपात? जो रांची चाईबासा जो रोड है वहाँ से बहत्तर किलोमीटर अंदर में, यानी पूरा जंगल, जंगल के बीचों बीच वहाँ पे ये हिरनी घाघ जलप्रपात है। तो आप ये याद रखिएगा इसमें कि कायना नदी जो है वो हिरनी घाघ जलप्रपात बनाती है। और, और एक रिवर है वैतरणी नदी। ये जो नदी है ये Jharkhand का कोल्हान क्षेत्र और उड़ीसा का क्योंझर उसके बीच में सीमा बनाती है, ठीक है। Like the Son river, Vaitarani river जो है ये भी जो है एक आ, बस सीमा का आ, सीमा बनाती है। किसके किसके बीच में? Jharkhand और उड़ीसा के बीच में। और ये आ, इसमें भी एक जलप्रपात और जलाशय है, कहाँ? जेतगढ़ से 12 किलोमीटर दूर पे। आइए अब हम लोग मैप के थ्रू देखते हैं Ganga नदी को। ये देखिए मैंने साहिबगंज का मैप लिया हुआ है, आप यहाँ पे Ganga नदी को देख सकते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि Ganga नदी संथाल परगना के सिर्फ साहिबगंज जिला को ही टच करती है। तो आप देखिए साहिबगंज जिला में देखिए Ganga नदी बह रही है, इसकी दूरी है लगभग 80 किलोमीटर का ये दूरी तय करती है। कहाँ पे? साहिबगंज में। फ्रेंड्स ये हमारा रिवर का सेशन आज ख़त्म हो गया। देखिए ये क्या है कि आप लोग को ऑनलाइन पढ़ने में मज़ा आ रहा होगा, उम्मीद करता हूँ कि बुक से और ऑनलाइन पढ़ने में देखिए डिफरेंस है। बुक में क्या होता है कि बस हम सिर्फ पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, एट द टाइम हमें मैप और चित्र नहीं मिल पाता है। बट ऑनलाइन में क्या है कि जहाँ पे आप पढ़ रहे हैं वहाँ आपको सामने सारा मैप मैंने मौजूद किया हुआ है ताकि आपको ये परमानेंट याद रह सके। और ये साइंटिफिकली प्रूफ हो चुका है कि कोई भी चीज़ हमें याद रहती है, यानी कि हमारा जो माइंड है वो सिर्फ ना इमेज फॉर्म में ही एक्सेप्ट करती है कोई भी चीज़ को। यानी हम कोई भी चीज़ सोचते हैं या कोई भी चीज़ को याद रखने की कोशिश करते हैं तो एक इमेज बनती है पहले, फिर वो हमारे दिमाग में सेट होती है। तो यहाँ पे जो जितने भी सारे मैंने मैप बताया, आप मैप के थ्रू याद रखिए रिवर को, तो ये आपको परमानेंट याद हो जाएगी। आप एंजॉय कर रहे होंगे मेरे सेशन को, ऐसा मैं उम्मीद करता हूँ। और मैं फिर हाजिर हूँगा एक नए लेक्चर के साथ।
फ्रेंड्स, आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स पे कमेंट करें, लाइक करें एंड शेयर करें और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं जो भी नया वीडियो अपलोड करूँगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। सो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.